ओम शांति। 2 जून 2021 की साकार मुरली से होमवर्क। आज ट्यूसडे है। आज स्वयं भगवान चमकीली माँ अपनी पावरफुल ज्ञान और योग की किरणों के द्वारा हमारे पुराने संस्कारों को भस्म कर हमें अपने जैसा फ्लोलेस डायमंड बनाकर साथ ले जाने आया है। तो Aaj ki Murli से हम होमवर्क लेंगे अशरीरी बनने का। तो अशरीरी बनने के लिए बाबा ने कहा जीते जी मरना होगा। मरकर अशरीरी बनना तो इजी है, लेकिन जीते जी अशरीरी बनने की मेहनत है। उसके लिए देह के होते हुए, देह के संबंधों के होते हुए, देह की दुनिया के होते हुए इससे न्यारा होना है। उसके लिए अभी हमें पहला अभ्यास करना है देही अभिमानी बनने का। देही अभिमानी स्थिति वो होती है जब हलचल हो, परिस्थितियाँ हो, फिर भी मेरी स्थिति अचल अडोल रहे, इसे बोलते हैं देही अभिमानी स्थिति। ये तब होगी अगर हम आत्म अभिमानी स्थिति का अभ्यास करेंगे, मीन्स ईश्वरीय गुणों को कर्मों में यूज करेंगे, तब हम देही अभिमानी हो सकेंगे। अब ये दो स्थितियों का सारा दिन अभ्यास होगा, तब हम अशरीरी बन सकते हैं। अशरीरी बनने के लिए बाबा ने जैसे कहा है, जितनी भी जिम्मेवारियां हो, कर कार्य हो, जो भी संबंध निभाते हो, बीच बीच में अशरीरी बनो। तो अशरीरी बनने के लिए देह के होते, देह के संबंधों के होते, देह से न्यारा होकर बिंदु बनकर बिंदु बाप से मिलन मनाना। उसकी विधि Aaj ki Murli में बाबा ने बताया, कंप्लीट संपूर्ण बनो। बाप के साथ उड़ना है तो संपूर्ण पवित्र बनना है। जितना याद करते हैं उतना ही आत्मा शुद्ध बनती जाती है। और तीसरा बताया सरेंडर, संपूर्ण सरेंडर होना है। तो सरेंडर होने की विधि बताई, वारिस बनना है। तो सब कुछ ट्रस्टी होकर के करो, बाबा के हुक्म के बिना कुछ भी नहीं करना है। बाबा को सच्चा पोता मेल देना है और किसी से ममत्व नहीं रखना है। ये सारी क्वालिटीज़ मम्मा में थी। मम्मा हमेशा अशरीरी का ही अभ्यास करती थी। अशरीरी का अभ्यास करने के कारण मम्मा की बहुत पावरफुल स्थिति होती थी। मम्मा योगी तो आत्मा, ज्ञानी तो आत्मा थी। योगी तो आत्मा मतलब अपने पावरफुल दृष्टि और वृत्ति के द्वारा भोगी को भी योगी बना देती थी। और ज्ञानी तो आत्मा मतलब हर परिस्थिति में, हर सिचुएशन में अपनी स्थिति के द्वारा परिस्थिति को भी कम, परिस्थिति को भी अधीन कर लेती थी। तो ऐसे हमें मम्मा जैसा भी बनना है, बाबा जैसा भी बनना है। तो Aaj ki Murli से हम अशरीरी बनने के अभ्यास के ऊपर ही सारा दिन अटेंशन देंगे। ओम शांति।